हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विभव और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे हमारे class 11th के फिजिकल एजुकेशन बुक के यूनिट नंबर फाइव योगा को। तो दोस्तों ये जो वीडियो है, जो दोस्तों आपका term 2 का एग्जामिनेशन होगा उसके लिए दोस्तों काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो है। तो इस वीडियो को दोस्तों एंड तक देखिएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम देख लेते हैं इस यूनिट के कंटेंट को कि इस यूनिट में कौन-कौन से टॉपिक्स को हमें कवर करना है। तो सबसे पहला जो टॉपिक है जिसे हमें कवर करना है इस यूनिट में वो है दोस्तों meaning and importance of yoga. Second है दोस्तों हमारा एलिमेंट्स ऑफ योगा। थर्ड है दोस्तों हमारा इंट्रोडक्शन, जिसमें हम देखेंगे आसनास, प्राणायाम, मेडिटेशन एंड योगिक क्रियाज। एंड फोर्थ टॉपिक है दोस्तों हमारा yoga for concentration and related asanas. तो ये सारे टॉपिक्स को दोस्तों हमें इस चैप्टर में कवर करना है। तो इस वीडियो में दोस्तों हम इसके फर्स्ट टॉपिक को कवर करेंगे, जो कि दोस्तों हमारा meaning and importance of yoga, और अलग-अलग सेपरेट वीडियो में दोस्तों हम सारे टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला टॉपिक है दोस्तों हमारा meaning and importance of yoga. तो सबसे पहले योगा का मीनिंग क्या होता है? तो दोस्तों जो योगा वर्ड है वो डिराइव होता है संस्कृत वर्ड युज से, जिसका मतलब होता है यूनाइट और टू ज्वाइन। और दोस्तों अगर हम बात करें डेफिनेशन की योगा के, तो दोस्तों योगा का डेफिनेशन है yoga is the unification of atma with paramatma. इसका मतलब क्या होता है दोस्तों? इसका मतलब होता है कि आत्मा से परमात्मा का मिलन ही योगा है। तो I hope ये मीनिंग आपको समझ में आई होगी योगा की। नेक्स्ट हम देखते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ योगा। तो योगा का क्या इंपॉर्टेंस है? सबसे पहला फिजिकल प्योरिटी। इसका मतलब है दोस्तों अगर हम योगा को रेगुलरली परफॉर्म करते हैं तो इससे दोस्तों जो हमारे इंटरनल ऑर्गन है वो प्योर हो जाते हैं, वो प्योरीफाई हो जाते हैं, वो क्लीन हो जाते हैं। नेक्स्ट दोस्तों हमारे पॉस्चरल डिफॉर्मिटीज। इसका मतलब है दोस्तों अगर हम योगा को रेगुलरली परफॉर्म करते हैं तो इससे दोस्तों हमारा जो पॉस्चर वो एकदम वेल मेंटेन्ड रहता है, और जो योगा है वो हमें प्रिवेंट भी करता है, वो हमें बचाता है वेरियस पॉस्चरल डिफॉर्मिटीज से। थर्ड है प्रिवेंशन फ्रॉम डिजीज। तो इसका मतलब दोस्तों अगर हम रेगुलरली योगा को परफॉर्म करते हैं तो योगा जो है दोस्तों वो हमें प्रिवेंट करता है वेरियस डिजीज से, अलग-अलग बीमारियों से जो योगा है वो हमें बचा के रखता है अगर हम योगा को रेगुलरली परफॉर्म करते हैं। फोर्थ है इन्हेंसिंग फ्लेक्सिबिलिटी। अगर हम दोस्तों योगा को रेगुलरली परफॉर्म करते हैं तो इससे क्या होगा दोस्तों, इससे जो हमारी बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी मेंटेन रहती है, फ्लेक्सिबिलिटी इन्हेंस होती है हमारी बॉडी में। और अगर दोस्तों हमारी बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी मेंटेन होगी, फ्लेक्सिबिलिटी इन्हेंस होगी, तो इससे क्या होगा दोस्तों, इससे जितने भी इंजरीज होने वाली होगी स्पोर्ट्स में उन सबसे दोस्तों हम प्रिवेंट रह सकते हैं, उन सबसे हम बचे रह सकते हैं। फिफ्थ है मेंटल रिलैक्सेशन। अगर हम योगा को दोस्तों रेगुलरली परफॉर्म करते हैं तो इससे दोस्तों क्या होता है, इससे जो हमारा मेंटल स्ट्रेस होता है वो रिड्यूस हो जाता है, और एंगर, एंग्जाइटी, इमोशनल डिस्टर्बेंस, ये सारी चीज़ें दोस्तों होती है, इससे हम फ्री हो जाते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा रिड्यूस ओबेसिटी। अगर हम दोस्तों योगा को रेगुलरली परफॉर्म करते हैं तो इससे हम दोस्तों ओबेसिटी से मतलब मोटापा से बचे रह सकते हैं। और अगर किसी को मोटापा है और अगर वो रेगुलरली योगा को परफॉर्म करे तो उसका जो मोटापा है वो कम होना शुरू हो जाएगा, मतलब जो उसका ओबेसिटी लेवल है वो रिड्यूस होना स्टार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों हमारा विल पावर एंड कॉन्फिडेंस। अगर हम दोस्तों योगा को रेगुलरली परफॉर्म करते हैं तो इससे क्या होगा दोस्तों, इससे हमारा कॉन्फिडेंस, इससे हमारा कंसंट्रेशन किसी भी काम में और जो हमारा will power है, ये सारी चीज़ें दोस्तों क्या होती है, इन्हेंस होती है। तो ये सब थे दोस्तों इंपॉर्टेंस योगा के। तो नेक्स्ट वीडियो हम देखेंगे इसके सेकंड टॉपिक को, जो कि है एलिमेंट्स ऑफ योगा। तो ये थी दोस्तों हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया हमारे class 11th के Physical Education बुक के यूनिट नंबर 5 योगा के फर्स्ट टॉपिक को, जो कि था meaning and importance of yoga. I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल रही होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और अगर आप ऐसी वीडियोस को देखते रहना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए दोस्तों all the best, stay tuned with us.